सवाल नंबर एक, गारंटी और वारंटी में क्या अंतर होता है? सवाल नंबर दो, रात में जागने के क्या फ़ायदे हैं? सवाल नंबर तीन, भारत में मुस्लिम प्रधानमंत्री क्यों नहीं बनता? सवाल नंबर चार, मर्दों की छाती पर बाल क्यों होते हैं? सवाल नंबर पाँच, पसीने से बदबू क्यों आती है? सवाल नंबर छः, ऐसे कौन से कानूनी अधिकार हैं जो हर भारतीय को पता होना चाहिए? तो आइए दोस्तों जानते हैं इन सभी सवाल के जवाब को डिटेल्स में। यदि आपको इन सभी सवाल के जवाब जानने हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आपके लिए वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहले सवाल से। आज का पहला सवाल है, गारंटी और वारंटी में क्या अंतर होता है? दोस्तों वारंटी का मतलब होता है कि विक्रेता की ओर से किसी ग्राहक को दी जाने वाली एक विशेष छूट, जिसमें किसी उत्पाद के खराब होने की दशा में दुकानदार या कंपनी द्वारा उसी उत्पाद को ठीक कराकर दिया जाता है, इसी को वारंटी कहते हैं। गारंटी, यदि कोई उत्पाद गारंटी के दौरान खराब हो जाता है और उत्पाद पर एक साल की गारंटी लिखी होती है तो दुकानदार ग्राहक को एक साल के अंदर नया उत्पाद देने के लिए बाध्य होता है। अतः पुराने खराब उत्पाद के बदले नया उत्पाद देने को ही गारंटी कहा जाता है। आइए अब गारंटी और वारंटी के अंतर समझ लेते हैं। वारंटी में खराब उत्पाद को दुकानदार या कंपनी द्वारा ठीक किया जाता है, जबकि गारंटी वाले उत्पाद को खराब होने की स्थिति या ठीक से काम न करने की स्थिति में दुकानदार के पास ले जाने पर नया उत्पाद मिलता है। दोस्तों आपके लिए अगला सवाल है, ऐसे कौन से कानूनी अधिकार हैं जो हर भारतीय को पता होना चाहिए? दोस्तों हमारे देश में कानून कुछ ऐसी हकीकत हैं जिनके जानकारी हमारे पास नहीं होने के कारण हम अपने अधिकार से वंचित रह जाते हैं। तो चलिए ऐसे ही कुछ पांच कानूनी अधिकार के बारे में जानते हैं जो जीवन में कभी भी उपयोगी हो सकते हैं। दोस्तों इसमें से पहला है, शाम के वक्त महिला की गिरफ्तारी नहीं हो सकती। Court of criminal procedure section 406 के तहत शाम 6 बजे के बाद और सुबह 6 बजे से पहले भारतीय पुलिस किसी भी महिला को गिरफ्तार नहीं कर सकती, फिर चाहे कितना भी संगीन अपराध क्यों ना हो। अगर पुलिस ऐसा करते हुए पाई जाती है तो गिरफ्तार करने वाले पुलिस अधिकारी के खिलाफ शिकायत दर्ज की जा सकती है और इससे उस पुलिस अधिकारी की नौकरी भी खतरे में आ सकती है। दूसरा है, सिलेंडर फटने से जमानत के नुकसान पर 40 लाख तक का बीमा कवर क्लेम कर सकते हैं। पब्लिक लायबिलिटी पॉलिसी के साथ अगर किसी कारण आपके घर में सिलेंडर फट जाता है और आपको जान माल का नुकसान झेलना पड़ता है तो आप तुरंत गैस कंपनी से बीमा कवर क्लेम कर सकते हैं। आपको बता दें कि गैस कंपनी से 40 लाख तक का बीमा क्लेम कराया जा सकता है। अगर कंपनी आपका क्लेम देने से मना करती है या टालती है तो इसकी शिकायत की जा सकती है। दोषी पाए जाने पर गैस कंपनी का लाइसेंस भी रद्द हो सकता है। कोई भी होटल, चाहे वह फाइव स्टार ही क्यों ना हो, आप फ्री में पानी पी सकते हैं और वॉशरूम इस्तेमाल कर सकते हैं। इंडियन सीरीज एक्ट अठारह के अनुसार आप देश के किसी भी होटल में जाकर पानी मांगकर पी सकते हैं और उस होटल का वॉशरूम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। होटल छोटा हो या फाइव स्टार हो, आपको रोक नहीं सकते। अगर होटल का मालिक या कोई भी कर्मचारी आपको पानी पिलाने से या बाथरूम इस्तेमाल करने से रोकता है तो आप उन पर कार्रवाई कर सकते हैं। आपकी शिकायत से उस होटल का लाइसेंस रद्द हो सकता है। चौथा है, गर्भवती महिला को नौकरी से नहीं निकाला जा सकता। मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 के मुताबिक गर्भवती महिला को अचानक नौकरी से नहीं निकाला जा सकता। मालिक को पहले तीन महीने की नोटिस देनी होगी और प्रेगनेंसी के दौरान लगने वाले खर्चों का भी कुछ हिस्सा देना होगा। अगर वह मना करता है तो उसके खिलाफ सरकारी रोजगार संगठन में शिकायत कराई जा सकती है। इससे कंपनी का लाइसेंस भी रद्द हो सकता है और कंपनी को जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। पुलिस अफसर आपकी शिकायत लिखने से मना नहीं कर सकती। आईपीसी के सेक्शन एक सौ छियासठ ए के तहत कोई भी पुलिस अधिकारी आपकी शिकायत दर्ज करने से इनकार नहीं कर सकता। अगर वह ऐसा करता है तो उसके खिलाफ वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक में शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। अगर वह पुलिस अफसर दोषी पाया जाता है तो उसे कम से कम छः महीने से लेकर एक साल तक की जेल हो सकती है या फिर उसे अपनी नौकरी भी गंवानी पड़ सकती है। दोस्तों, आपके लिए अगला सवाल है, भारत में मुस्लिम प्रधानमंत्री क्यों नहीं बनता? देखिए दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि हम ऐसे बेफिजूल के मुद्दे क्यों उठाते हैं, लेकिन यह वो मुद्दे हैं जो कोई नहीं उठाता। जरा आप सोचिए, आज़ादी के सत्तर साल बाद भी इस सेकुलर भारत में एक भी मुस्लिम प्रधानमंत्री नियुक्त नहीं किया गया। आपको क्या लगता है इसका कारण क्या हो सकता है? मेरे हिसाब से तो इसके दो ही कारण हो सकते हैं। पहला कारण है, यह हो सकता है कि आज की तारीख में इतने प्रभावशाली मुस्लिम नेता या लीडर नहीं बचे हैं और जो बचे हैं वो बिल्कुल आदिवादी ख्यालों के हैं। दूसरा कारण यह भी हो सकता है कि भारत देश की जनता जहां पचासी परसेंट हिंदू लोग रहते हैं, क्या एक मुस्लिम प्रधानमंत्री को चुनेंगे? क्योंकि आप सभी हिंदू मुस्लिम के इतिहास को अच्छे से जानते हैं। चलिए मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं कि अगर एक मुस्लिम प्रधानमंत्री बन भी गया तो क्या वह भारत जैसे देश को संभाल पाएगा, जहां हर पल कुछ ना कुछ होता ही रहता है? ऐसी बात नहीं है कि प्रभावशाली सशक्त मुस्लिम नेताओं की भारत में कमी थी। ऐसे कई लोग थे जो मुस्लिम थे और साथ-साथ प्रभावशाली थे, जैसे कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। दोस्तों, आज के ऑडियो क्वालिटी के लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल है, रात में जागने के क्या फ़ायदे होते हैं? दोस्तों, आपने हमेशा सुना होगा कि रात को जल्दी सोना और सुबह जल्दी उठना सेहत के लिए लाभदायक होता है। रात में देर तक जागने के कुछ फायदे भी होते हैं जो आप लोग शायद नहीं जानते होंगे। तो चलिए मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। रात में देर तक जागने पर अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग शोध हुए हैं जो हम आपको बताने जा रहे हैं। जो बच्चे इंटेलिजेंट होते हैं उन बच्चों में इंटेलिजेंसी अक्सर देर से सोने और देर से उठने की वजह से होती है। एक स्टडी के अनुसार देर से सोने वाले लोगों का बेहतर आईक्यू लेवल होता है। एक शोध के अनुसार जो लोग रात को देर तक जागते हैं वह लोग सुबह जल्दी उठने वाले लोगों के मुकाबले ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं। साथ ही वह किसी भी दिक्कत का क्रिएटिव समाधान भी निकालकर इस दिक्कत से आसानी से निपट लेते हैं।
जो लोग रात को देर से सोते हैं वो आसानी से दिन में 9 से 5 वाली नौकरी कर सकते हैं, लेकिन अगर सुबह जल्दी जागने वाले लोगों को ऐसा कहा जाए तो बहुत मुश्किल होता है। सुबह जल्दी उठने वाले लोग रात को देर तक नहीं जाग सकते, वहीं रात को जागने वाले लोग कैसे भी अपनी नींद को पूरा कर ही लेते हैं। अगर आप रात में कोई काम करते हो तो इसकी और भी फायदे होते हैं। रात में आपको शांत माहौल मिलता है जिसे आप एकाग्रता से काम कर पाते हैं और रात का मौसम भी अच्छा होता है। दोस्तों, अगला सवाल है आपके लिए, पसीने से बदबू क्यों आती है? दोस्तों, गर्मी में पसीना आना सामान्य बात है, मगर जब शरीर और बगलों से निकलने वाले पसीना ऐसा गंध वाला हो जिससे कि आसपास के लोगों को परेशानी पैदा होने लगे तो वह शर्मिंदगी का विषय हो जाता है। इससे बचने के लिए कई लोग पाउडर, ड्यू, परफ्यूम, इत्र आदि का इस्तेमाल करते हैं, फिर भी ऐसे पसीने की बदबू अपना प्रभाव छोड़ ही जाती है। इसलिए जरूरी है कि पसीने की बदबू का कारण जानें और उससे बचने का कुछ उपाय आजमाएं। पसीने की बदबू के कई कारण हो सकते हैं। आमतौर पर पसीनों में बदबू बैक्टीरिया चिपकने की वजह से आती है। जब मौसम में अधिक आर्द्रता होती है तब बैक्टीरिया भी अपने पनपने लगते हैं और शरीर से आने वाले पसीने में बदबू पैदा करते हैं। इसके अलावा शरीर की तंत्रिकाओं में अधिक उत्तेजना पैदा होने की वजह से बदबू आती है। जिन लोगों का पेट साफ नहीं होता, कब्ज की शिकायत रहती है, उनके पसीने से बदबू आती है। पेट साफ नहीं होता तो खाया हुआ भोजन पेट में सड़ता है, जिसकी दुर्गंध पसीने के साथ बाहर निकलती है। इसी तरह से जिन्हें मधुमेह की शिकायत है उनके पसीने से भी बदबू आती है। दोस्तों, अगला सवाल है आपके लिए, मर्दों की छाती पर बाल क्यों होते हैं? दोस्तों, महिला हो या पुरुष, दोनों की छाती पर बाल जरूर होते हैं, लेकिन महिला के मुकाबले पुरुष की छाती पर अधिक बाल हो जाते हैं। लेकिन कई मर्दों की छाती पर ज़्यादा बाल होते हैं तो कई की छाती पर बहुत ही कम बाल होते हैं। मर्दों की बढ़ती उम्र के हिसाब से उसके शारीरिक विकास में बदलाव देखने को मिलता है। जब शरीर का विकास होता है तो साथ में बालों का भी विकास होता है। जैसे माना जाता है कि मर्दों की 14 से 15 साल की उम्र में चेहरे पर बाल उग आते हैं, उसी प्रकार मर्दों के शरीर में बढ़ते हार्मोन से शरीर पर बाल उग आते हैं। सामुद्रिक और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मर्दों की छाती पर ज़्यादा बाल होने का गहरा अर्थ बताया गया है। आप इसके आधार पर पुरुषों के चरित्र के बारे में भी पता लगा सकते हैं, लेकिन यह अधिकतर आपके डीएनए पर निर्भर करता है कि आपके परिवार में यानी कि आपके पिता या दादा या शरीर पर कितने बाल थे। बालों की ग्रोथ उसके टेस्टोस्टेरोन पर निर्भर करती है। जितनी ज़्यादा टेस्टोस्टेरोन में एंड्रोजन की मात्रा होती है, आपके शरीर और छाती पर उतने ही बाल उग आते हैं। अगर आप बात करें ज्योतिष शास्त्र के आधार पर जिन मर्दों की छाती पर बाल अधिक होते हैं वो कम बाल वाले व्यक्ति की तुलना में अधिक भाग्यशाली होते हैं और ज़्यादा बाल वाले मर्द बहुत अलग होते हैं। दोस्तों, अगला सवाल है आपके लिए, नमस्ते और नमस्कार में क्या अंतर होता है? दोस्तों, भारतीय संस्कृति में हर चीज़ का महत्व होता है। हमारी संस्कृति में नमस्ते का महत्वपूर्ण स्थान है। घर में आए मेहमान या किसी का अभिवादन करने का अच्छा तरीका है, सदियों से चलता आ रहा है। नमस्ते करने से कई वैज्ञानिक फायदे भी हैं जो हमारे जीवन को प्रभावित करते हैं। नमस्ते सामने वाले व्यक्ति के अंदर की आत्मा का सम्मान दर्शाता है। जब आप दोनों हथेलियों को जोड़कर मुंह से नमस्ते का उच्चारण करते हैं तो आपके अंदर एक तरंग उत्पन्न होती है। इसके साथ ही यह तरंग सामने वाले व्यक्ति के अंदर सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। आइए जानते हैं नमस्कार और नमस्ते में क्या अंतर होता है। दोस्तों, नमः का मतलब होता है अभिवादन और ते का मतलब होता है आपका। तो इसलिए नमस्ते का शाब्दिक अर्थ होता है आपका अभिनंदन करता हूँ। दूसरी तरफ नमस्कार का भी एक सांकेतिक मतलब होता है। नमस्कार का शाब्दिक अर्थ अभिवादन स्वीकार करना होता है। नमस्कार यानी कि आपका अभिनंदन स्वीकार करता हूँ। नमस्कार हमेशा नमस्ते के जवाब में दिया जाता है। दोस्तों, आज के ऑडियो क्वालिटी के लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, तबीयत ठीक नहीं है इसी वजह से। दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगले वीडियो में मैं आपको और भी बहुत अच्छे अच्छे सवालों के जवाब लेके आऊँगा। यदि आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे कि जब भी मैं वीडियो डालूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। दोस्तों, आपके प्यार और सपोर्ट की इस चैनल पे बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ आप अपना प्यार और सपोर्ट इस चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके दिखाइए। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी अन्य मज़ेदार वीडियो में।